हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas study पर। आज के वीडियो में हम कवर करेंगे GK के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और हर क्वेश्चन के लिए पाँच सेकंड का समय रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिए। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के महाभियोग की पहल की जा सकती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, संसद का सदन, किसी भी सदन में की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे देता है या सौंपता है? तो उप उपराष्ट्रपति को यहाँ पे इस्तीफा देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नागपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल विभाजन किसके शासनकाल में किया गया? राइट आंसर हो जाएगा option A, Lord Curzon. Next question, दुनिया का पहला हंड्रेड परसेंट सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा कौन सा है? तो ऑप्शन ए, कोचीन हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी के नेतृत्व में नमक आंदोलन किस वर्ष में शुरू हुआ था, या डांडी मार्च कह सकते हैं? तो ये 1930 में शुरू हुआ था, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन बहुत ही सिलेक्टेड हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option B, Samudragupta. Next question, Silent Valley राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी स्थल राखीगढ़ी किस राज्य में स्थित है? राखीगढ़ी। साथियों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, हर रोज़ मैं ऐसी वीडियो डालता रहता हूँ। राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन बी करेक्ट होगा, आठ मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयागराज हल्दिया जलमार्ग को डैश के रूप में जाना जाता है। तो राष्ट्रीय जलमार्ग एक के नाम से जाना जाता है और ये सबसे लंबा भी राष्ट्रीय जलमार्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की साक्षरता सबसे कम है? तो बिहार, राजस्थान, हरियाणा में से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिहार की सबसे कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोजिला दर्रा किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है?
तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एन एच वन पर स्थित है जोजिला दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिडबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लखनऊ में स्थित है सिडबी का मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरटीआई एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? आरटीआई एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? साथियों वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। ऑप्शन सी 2005 में लागू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैक्यूम ट्यूब कौन सी पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पहली पीढ़ी का कंप्यूटर है, मतलब पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में यूज़ किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम और अंत भारतीय प्रांत में होता है? मतलब उद्गम भी भारत में और अंत भी भारत में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चंबल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरब से पश्चिम की ओर कौन सी दो प्रायद्वीपीय नदियां बहती हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तापी और नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? Super important. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। Next question, the discovery of India पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Jawaharlal Nehru discovery of India के लेखक हैं। दुनिया का सबसे लंबा बांध कौन सा है? अगर बड़ा बांध पूछा जाएगा तो बड़ा बांध भाखड़ा नागल बांध होता है, ऊंचा पूछा जाए तो टिहरी बांध होता है और लंबा बांध पूछा जाए तो हीराकुंड बांध होता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? ऑप्शन बी चिल्का झील है खारे पानी की, एशिया की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय फसल अर्ध शुष्क उष्णकटिबंधीय अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र को बजाने के लिए जाने जाते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तबला बजाने के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में हरित क्रांति का प्रभाव सबसे अधिक किस फसल पर पड़ा? मतलब सबसे अधिक वृद्धि किस पे हुई? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में देना है और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।